हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे chemical sector के बारे में, जिससे रिलेटेड काफ़ी निवेशक के यहाँ पर क्वेश्चन थे वेरियस टाइप के, क्योंकि देखिए जो आज हमें मार्केट के अंदर लगातार कुछ अच्छे सेक्टर बढ़िया तरीके से रिटर्न कमा कर दे रहे हैं, तो chemical sector के भी जो यहाँ पर शेयर्स है उनके अंदर भी हम आने वाला समय काफ़ी ब्राइट देख सकते हैं क्या, और किस तरीके से यहाँ पर हमें डिसीजन लेने चाहिए। देखिए दोस्तों, डिसीजन लेने के बाद क्यों आती है chemical sector में, क्योंकि आज जो भी केमिकल कंपनीज यहाँ पर हम जो होल्ड करते हैं, एक्स वाई जेड कोई रहने दो, उसके अंदर आपको 20% के ऊपर की ही गिरावट अभी भी देखने को मिलेगी। 20, कोई 30, कोई कोई तो 50% तक करेक्शन में अभी भी फिलहाल अवेलेबल है शेयर्स। तो अभी सभी को ये सवाल आता है, तो मार्केट में इतना अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है तो chemical sector को हम एक्यूमुलेट करें क्या, अभी खरीदारी करें क्या, तो उसके पीछे ग्रोथ का फैक्टर कितना काम आता है और क्या रीज़न ऐसे सामने आते हैं जो हमें यहाँ पर इस सेक्टर के लिए अभी कितना टाइम लग सकता है वो भी समझना ज़रूरी है। देखिए एक एक पॉइंट्स को आप यहाँ पर समझ में यहाँ पर लेंगे तो आप सभी को अच्छे से पता चलेगा कि किस तरीके से chemical sector आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना। यहाँ पर हम सबसे पहले जो रीज़न है उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि एक्चुअली हो क्या रहा है। But in short term, in the last three to four quarter market was more impacted in chemical because of the low demand and also inventory. अब देखिए इन्वेंट्री का मतलब किसी को नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, वो स्टॉक होता है। मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद में जो भी आपका स्टॉक बनता है, यानी कि आप जो फ्रेश गुड बनाते हैं वो आपका सेल नहीं हो रहा है या डिमांड लो रहने की वजह से आपका स्टॉक भी बच रहा है और सेल भी नहीं हो पा रहा है। एंड दोस्तों सेल भी करना हो तो डिमांड कम होने की वजह से आप आपके जो प्राइस है उसको कर रहे हो कम, तो उससे क्या होता है, जो मार्जिन है जो बचता है आपको प्रोडक्शन कॉस्ट निकालने के बाद में जो मार्जिन रहता है आपके लिए, वो अभी आपके लिए नहीं बच पा रहा है। तो इसका इम्पैक्ट हमें बहुत ज़्यादा केमिकल कंपनीज के ऊपर देखने को मिल रहा है। अभी उसके पीछे आप बोलेंगे कि सर रीज़न क्या कि डिमांड क्यों कम है, तो उसके अंदर हमें देखने को मिलता है ग्लोबल चैलेंजेस, जो रेपो रेट वगैरह, ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिसका हम सभी ने बहुत बार स्टडी किया और हमें देखने को मिला है कि ग्लोबल लेवल पर जो अभी सिचुएशन धीरे धीरे अभी यहाँ पर पटरी पर आएगी। यहाँ पर हम फर्स्ट स्टॉक को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है एस आर एफ। ये कंपनी बहुत ही बड़ी और शानदार लीडिंग परफॉर्मेंस वाली कंपनी है।
केमिकल इंडस्ट्रीज़ के अंदर। और अभी ये शेयर आप देखेंगे तो 2400 या 2500 के करीब ट्रेड कर रहा है। पिछले अगर आप इसके लॉन्ग टर्म के जर्नी को देखेंगे दोस्तों तो बहुत बड़ा करेक्शन इस स्टॉक ने हमें दिखाया। और बिल्कुल पिछले अगर यहाँ पर आप 2021 अक्टूबर महीने से देखेंगे, वहाँ से लेकर आज तक दोस्तों इसने कोई भी बड़ी ग्रोथ दिखाई नहीं। आप खुद इस चार्ट पैटर्न को एक बॉक्स में रखकर देख सकते हो और आपको पता चलेगा कि कितना पैसा यहाँ पर बना है और किस तरीके से निवेशक ने बहुत ज़्यादा अपना टाइम यहाँ पर इन कंपनी को दिया है। तो सिर्फ और सिर्फ इनके बिजनेस ख़राब नहीं, ना इनका मैनेजमेंट ख़राब है, सिचुएशन जैसी है वैसा ही दोस्तों सेक्टर आपको यहाँ पर रिएक्शन दिखाता है। और इसलिए मैं कहता हूँ कि आपने जो अभी शेयर खरीदे वो कोई भी ख़राब नहीं है, सिर्फ सिचुएशन ऐसी है बोलकर आपको याद रखना है कि आप किस और कितना वेटेज दे पाते हो लॉन्ग टर्म के लिए, उसी तरीके से निवेश कीजिए। इसलिए तो कहता हूँ कि शॉर्ट टर्म कभी भी यहाँ पर आपके फ़ायदे में नहीं रहता है, लॉन्ग टर्म के अंदर ही आपको बहुत से चीज़ें देखकर आपके पेशेंट को मार्केट अच्छा खासा वैल्यू आगे आने वाले समय में देता है। क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस कंपनी को भी आप देख सकते हो कि अभी फ़िलहाल 1450 पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पिछले काफ़ी समय से दोस्तों इसने कोई भी ग्रोथ दिखाई नहीं, जैसे कि इसकी लिस्टिंग हुई देखिए 2021 में लिस्ट हुआ, उसके बाद में अच्छी खासी तेज़ी दिखाई इसने और बाद में से देखिए कहाँ से कहाँ पर आ गया। एक टाइम ऐसा था दोस्तों कि ये स्टॉक यहाँ पर ढाई ढाई हज़ार के ऊपर चलने वाला आज 44% डिस्काउंट में चल रहा है। अगर आप इसका फिफ्टी हाई देखेंगे तो ये 1600 का है अभी फ़िलहाल का, बट पहला जो है बनाए वाला फिफ्टी हाई वो काफ़ी बढ़िया रहा। अभी नवीन फ्लोरिन भी कंपनी है, मैं वो आगे वो भी डिस्कस करूँगा। एशो इंडस्ट्री ये कंपनी भी chemical sector में बहुत ही वैल्यूबल है और इसके प्रमोटर ने भी इंटरेस्ट दिखाया, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दोस्तों। इसके अंदर गिरावट बहुत ज़्यादा होती नहीं और वैसे भी ये स्टॉक आप पिछले एक साल में देखेंगे तो यहाँ पर करेक्शन में काफ़ी देखने को मिला, फिर से उसने कमबैक किया है और अभी फ़िलहाल अठारह उन्नीस सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा है। अभी ये जो चार्ट पैटर्न है, आप बोलेंगे सर इतना छोटा चार्ट पैटर्न ये कंपनी क्या अभी लिस्ट हुई है क्या? तो ऐसा नहीं है, ये एनएसई का चार्ट पैटर्न है, बीएसई का इसका अलग चार्ट पैटर्न है। ये कंपनी सौ रुपये से दोस्तों स्टार्ट यहाँ पर अपनी जर्नी कर चुकी है और आज दो हज़ार तक ये शेयर आ चुका है। बहुत पैसा इसने कमा कर दिया है। आप नेक्स्ट स्टॉक देखिए एफ सी एल, जिसे यहाँ पर फिनोटेक्स केमिकल लिमिटेड कहा जाता है। इसे बहुत बार मैंने कवर किया।
जितने बड़े बड़े कंपनीज दोस्तों आपने देखे केमिकल के, बट उससे भी कई गुना अच्छा रिटर्न इस स्टॉक ने कमा कर दिया है। पिछले एक साल में 27% का अच्छा खासा वैल्यू एडेड रिटर्न है। भले ही कितना ही मार्केट अप्स एंड डाउन रहने दो, बट इसने पैसा निवेशक को कमा कर दिया है पिछले काफ़ी अच्छे तरीके से। और अभी बालाजी अमाइंस, ये सभी स्टॉक को मैं आपको बता क्यों रहा हूँ कि आप, आपके पास कोई भी शेयर्स है तो आप इनको समझ सके और अपने डिसीजन अच्छे से ले सके। Balaji Amines also good quality stock, आप यहाँ पर इसके परफॉर्मेंस देख सकते हैं। पिछले काफ़ी अच्छे रिटर्न इन्होंने जनरेट कर कर दिए। आपने चार्ट पैटर्न नहीं देखा है तो मैं बताता हूँ, देखिए कि इसने पैसे कितने बना कर दिए। निवेशक को हज़ार बारह सौ ढाई ढाई हज़ार परसेंट के रिटर्न कमा कर दिए और फिर वैसे ही देखिए गिरावट भी बड़ी बड़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है, यानी कि पचास परसेंट के करीब लगभग यहाँ पर ये बालाजी अमाइंस का शेयर अभी डिस्काउंट में है। कंपनी खराब है क्या? बिल्कुल नहीं। आपको इसके रिजल्ट बताता हूँ मैं, जिससे आप सभी को बहुत अच्छे से पता चले कि कंपनी का किस तरीके से अभी यहाँ पर सेल्स वगैरह देखने को मिलता है। यानी रेवेन्यू देखेंगे डाउन, जैसे मैंने बताया रीजंस, और जो मार्जिन है इसके देखिए थोड़े ठीक ठाक अभी इस क्वार्टर में नज़र आए हैं। बिल्कुल आप नोटिस कर सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे कंपनीज अभी पटरी पर दोस्तों आते हुए नज़र आ रहे हैं। नेक्स्ट है तो खुद कंपनी के प्रमोटर का इंटरेस्ट हमें बढ़ते हुए देखने को मिला है और अभी भी ये शेयर बहुत ही वैल्यूबल है और काफ़ी डिस्काउंट में अवेलेबल आपको देखने को मिलेगा। इक्कीस सौ रुपये पर ही सिर्फ चल रहा है शेयर देखिए, और इसने बहुत बड़ा करेक्शन हमें देख, यहाँ पर दिखाया है। खास कर कर अगर आप यहाँ पर देखेंगे बालाजी अमाइंस रहने दो या अल्केमिस अमाइंस, ये बोथ स्टॉक यहाँ पर पचास परसेंट से भी ज़्यादा डिस्काउंट में अभी फ़िलहाल अवेलेबल है। और दोस्तों ये पूरा सेक्टर एक झुंड में चलता है, बिल्कुल आपको कहूँगा पूरी तरीके से देखिए एक भी ऐसा केमिकल स्टॉक नहीं है जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा हो, सभी के सभी करेक्शन में ही है और आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड मैं अभी यहाँ पर एक स्टॉक बताना भूल गया आपको, जिसका नाम ये नवीन फ्लूरिन है। ये भी कंपनी बहुत बड़े लेवल पर काम करती है और इसका भी बिजनेस बहुत अच्छा है। इसके रिजल्ट ख़राब आने के वजह से हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है पिछले कुछ समय के अंदर, और फिर से इसने रिकवरी भी दिखाई। कंपनी का बिजनेस ख़राब नहीं है, इसका भी बिजनेस बहुत अच्छा है और आप पिछले एक साल के रिटर्न देख सकते हैं पूरी निगेटिव है। क्यों? क्योंकि बिजनेस पूरा यहाँ पर अभी फ़िलहाल डाउन रहने के वजह से ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही है। ये कंपनीज बहुत पुराने समय से काम कर रहे हैं, धीरे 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 ये अपने आप को डेवलप करते रहते हैं। सिर्फ ये जो रीजंस है उसको देखकर और अंडरस्टैंडिंग कर कर आप डिसीजन लेना। आप सबको सवाल रहेगा कि सर अभी के सिचुएशन को कैसा परफॉर्मेंस रखना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये सेक्टर ग्रोथ करने के लिए आपसे दो तीन साल के ऊपर टाइम मांगेंगे बोलकर आपको यहाँ पर जो ग्रोथेबल सेक्टर और डिमांड में है गवर्नमेंट का जिस पर फोकस है उसके ऊपर आपका पैसा लगना चाहिए। Thank you so much.